दोस्तों आज अपनी इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि क्या पांच गलतियां आपको बिल्कुल नहीं करनी है अगर आपकी किसी भी जानकार सगे सम्मंदी पर अगर पॉक्सो केस लग गया है तो ये पांच गलतिया आप बिल्कुल मत करना हलाकि मैंने पहल क्या कहते हैं उन पर जो हमारा पर्सनल एक्सपिरियंस बोलता है कैसे आप उन केस से निकलोगे और कैसे उन केस को अच्छे से लड़ पाए तो कन्विक्शन नहीं होगा वरना कन्विक्शन रेट बहुत जादा हाई है पॉक्सों में पॉक्सों कोई भी अगर आपके उपर सेक्शन में गरह फैर्दर्ज हो गई तो जेल तो पकी है दोस्तों और कितने टाइम तक आप जेल में रहोगे सालों साल जेल में रहना पड़ सकता है और साथ में कर्विक्शन भी हो सकता है प्रोटेक्शन ऑफ चिल्डर्र फ्रॉम सेक्शुल ओफेंस जो यह एक्ट है 2012 का दुजर बारा में यह एक्ट आया, 19 में मेंटमेंट आया, 19 के बाद और ज़्यादा सक्त बना दिया गया इस कानून को दोस्तों तो इस चीज में मैंने अक्सर देखा है कि लोग क्या करते हैं कि बेल के पीछे लगे होते हैं, कि हमें बेल चाहिए जल से बाहर निकलना है, दोस्तों पेन किलर की तरह काम करेगी एक यह बेल, खास करके पॉक्सो केस में ऐसे आपके लिए, क्योंकि आपकी बेल हो जाएग जानने के लिए दोस्तों बने रही है अमरे इस वीडियो भी साथ, नमस्का दोस्तों सागत करता हूँ, फिर एक बार आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल पर, इसका नाम है Fight for True, मेरा नाम है विरेंदर वर्मा, जैसा आप सभी जानते हैं, हम इसी तरह की Legal Awareness की पर बात क्या है कि हाँ पर भी Categories बाटी गई, कैसे बाटी गई? 0-12, 12-16 और 16-18, अब बात दोस्तों क्या होती है कि अगर किसी भी तरह से बच्चों के साथ में कोई भी, अगर Sexual Assault होता है, किसी भी तरह से एगर कोई छेड़ खानी भी होती है, या Penetrative Sex का मामला होता है, तो ऐसे सभी मामलों को डाला गया पॉक्सों में, अगर किसी भी बच्चे को लेकर कोई complaint आती है, किसी भी व्यक्ति के अगेंस्ट, जो accused बनने वाला है, फिर चाहें वो लड़का है, या लड़की है, जो 18 साल से कम है, उसको पॉक्सों में बुक कर दिया जाएगा, अब मा हम जब नोटिस करवाते हैं, नोटिस जाते हैं, उनके पार जब बेल लगाते हो हाई कोट में, तो वहाँ पर इवन उनके मदर फादर का नाम तक mention नहीं कर सकते हैं, पर बात क्या होती है दोस्तों, गलतिया आप होसारी करते हैं, सबसे पहली गलती, जो मैंने आम तोर पर लोग गलतीय करते हैं, दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, तो अभी इस वीडियो को लाइक करें, ताकि इसी तरह की लाइक से हमें मोटिवेशन मिल सकें, और प्रोच सहन मिल सकें इसी तरह की लीगल अवेरनेस की वीडियो आप तक पहुचाने के लिए और आप अगर पहली बार आए हैं हमारे इस चैनल पर पहली बार देख रहे हैं हमारे इस वीडियो को, हमारे चैनल को अभी सबस्काइब करें, साथ में लगा बेल एकन जरूर दबा दें, ताकि इसी तरह की लीगल अवेरनेस की वीडियो आप तक पोच सकें सबसे प अच्छी खासी नॉलिज रखते हो जिन्होंने पहले पॉक्सो केस लड़े हैं, अब दोस्तों बात यह आती है कि आप जब पॉक्सो केस किस से लड़वाते हो, या कोई भी वकील साहब जब पॉक्सो का केस लड़ते हैं, तो आपको भी थोड़ी सी अपनी स्टेडी कर ले दूसरी बात दोस्तों कि इसमें होता क्या है कि आपको, क्योंकि प्रेजिम्शन क्या बोलता है 29 के या आप गिल्टी हो, यही बोलता है पॉक्सो एक्ट, कि कोई भी जो एक्क्यूज आया है वहाँ पर वो उसे गिल्टी माना जाएगा, और मैं देशा कानून ऐसा नहीं ब दोलती है, और अब यहां गलती आप क्या कर देते हो, कि अपने favor में जो आपको evidences लगाने हैं, वो evidences आप लगाते ही नहीं हो, और evidences ना लगानी के वज़ा से बात में conviction होता है, क्योंकि आप जब cross होता है, तो उसमें सही से तोड़ नहीं पाते हो, victim को, या फिर जो भी को या हो सकती है, गलती हो सकती है, आप उस पर उसी वक्त कोई भी objection या फिर देखा जाये तो contradiction create करते नहीं हो, या फिर आप ये मान लीजिए कि questioning के लिए ऐसा कहा लिखाया कि questioning नहीं हो सकती, ऐसा कभी नहीं होता, अगर हो सके, उसके अंदर गर ऐसे कुछ points हैं, जिसके आधा पर आप question करा सकते हो, मान लीजिए जिस वक्ती घटना दी गई, मालो दिल्ली में कोई अपराद हुआ, उस वक्त दिल्ली में आप थे ही नहीं, उस महीने में, ये भी point हो सकता है, या जिस बच्चे ने complaint दी, वो बच्चा complaint देने गया ही नहीं, उसके फादर गए हैं, और जो बोलना चाता था वो बच्चा, वो बोलना कुछ आप, फादर ने कुछ और लिखवा दिया, वहाँ भी एक objection उटा सकते हो, बहुत सारे points बनते हैं, जब F.R. पढ़ी जाती है दोस्तों, तो बहुत सारे points आते हैं, जिनके उपर आप objection कर सकते हो, contradictions create होते हैं, और दोस्तों बहस होगी, एक दो डेट और लग जाएंगी, तो समस्या हो जाएगी, अंदर व्यक्षिय मारा एक दो महीना और रह जाएगा, पर आप यह नहीं जानते कि, अगर चार्जे सीधे conceal हो गए, आपके पास कुछ बोलने के लिए ही नहीं, तो बाद में conviction हो जाएगा, अगर सजा बुल जाएगी 20 साल के, अगर आपके इस केस में, अगर section 6 लगा है, तो कम से कम 20 साल के सजा बुल जाएगी, आप इसका ध्यान बिल्कुल देते हैं, और भी जो गलती होती है, कि जब भी कोई व्यक्ति, और precaution जो लेनी आपको चाहिए, जब भी कोई व्यक्ति, कोई भी एक्यूज जिस पर फॉक्सो केस लगा, वो जब जेल जाता है, वो कोई व्यक्ति, तो जेल जाता है, बेल होती है, वापस आता है, तो आने के बाद वो अपने केस पर ध्यान नहीं देता है, वो बस per date wise वकील सा आपको कर लेता है, जाता है, आता है, बस केस को चलन केस पर ध्यान देता नहीं, जो की बहुत जादा आपके लिए problem create कर सकता है, और आपका केस अगर अच्छे से नहीं चला, जैसा मैंने आपको बताया, presumption है, presumption of guilty, आपको guilty मना जाएगा, आपको अपने evidences खुद जुटाने होंगे, क्योंकि ऐसे में evidence आपको देने है, ना कि evidence देने इस state को, यहाँ पर आप प्रूफ करोगे कि आपने वो अपराद नहीं किया, आप जैल से गर बहार आए हो, तो अपने case पर अच्छे से ध्यान दें, और ध्यान देने के बाद आपको कोशिश करनी चाहिए, और भी कैसे आप इस case से निकल पाएंगे, मेरी advice दोस्तो आप सभी को यह है कि पॉक्सो case को हलके में तो आप बिल्कुल ना ले, वरना आपके साथ बहुत बड़ी समस्या करी हो सकती है, एक और गलतियां जो आप सभी लोग दोस्तों कुरते हैं, पांच भी गलती में आपको बताना चाहूँगा कि कोमन गलती है, कोमन गलती है, जो अकसर देखने को मिलती है, अंदर जब कोई व्यक्ति जाता है, कोई भी अरेस्ट है, वो जेल में गया, तो अंदर जो लोग बैटे हैं, वो अधूरा ग्यान देते हैं आपको, अधूरा ग्यान देते हैं, उस अधूरे ग्यान से आप अपने वकील साफ से बहस करते हो, मैं कन्विक्शन फ्री हो जाओंगा, या फिर मैं केस को जीच जाओंगा, या फिर मैं बेल ले लूँगा, दो उसको ऐसा नहीं होता, सभी केस के फैक्ट्स अलग अलग होते हैं, अगर आपका फैक्ट बहुत हद तक मिलता है, किसी भी एक ऐसी जज्ज्मेंट से, किसी भी एक ऐसे और से, जज्ज्मेंट जो आया सुप्रीम कोड या कोई भी गैडलाइन्स आई हैं जो फॉलो करनी चाहिए थी, अगर मिलता है तो उसका बेनिफिट जरूर ले, बट अधूरे ग्यान से अपने केस को ना तो लड़े और ना अधूरे ग्यान से अपने केस को रखिय हैं जान करी चाहते हैं कोई एडवाईस हमसे चाहते हैं तो हमें वर्ट्सarrive कर चांडे हैं और आप कमेंट बाक्स में कर सकते हैं हम बात्तो हएका को निक्न कर सकते को मड़को हमार इस वीडियो के साथ बढ़े रहने के लिए